उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 है, ये तो आप लोगों के मतलब का सवाल है, मतलब रियलिस्टिक सवाल है ये। लिखा हुआ है there are 6 true false questions। आपके पास कितने क्वेश्चंस हैं? नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं? 6 हैं। अच्छा, ऑप्शंस कितने हैं यहाँ पे? Number of option in each question, her question के अंदर कितने ऑप्शन है? दो है भाई, क्योंकि ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन है ना, दो ऑप्शन है हर एक के अंदर। क्या करना है आपने? In how many ways, different ways can the 6 questions be answered? वो कह रहे हैं कि इन 6 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के हमें बताओ कितने तरीके से हम अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्या क्या तरीके हो सकते हैं कि इन क्वेश्चंस को हम अटेम्प्ट करेंगे। अच्छा, जरा देख लेते हैं। नंबर ऑफ वेज, कितने तरीके से आप आंसर कर सकते हो पेपर में, निकालने का तरीका क्या है। सबसे पहली डैश ये रिप्रेजेंट करेगा फर्स्ट क्वेश्चन, दूसरी डैश सेकंड क्वेश्चन, तीसरी डैश भाई थर्ड क्वेश्चन है ये, अच्छा चौथी डैश फोर्थ क्वेश्चन, फिर पांचवी फिफ्थ, और छठी डैश फिर छठा क्वेश्चन है। 6 क्वेश्चन है आपके पास, कंसीडर कर लो 6 इवेंट है। पहला इवेंट पहले क्वेश्चन का आंसर देना, दूसरा इवेंट दूसरे क्वेश्चन का आंसर देना, तीसरा इवेंट तीसरे क्वेश्चन का आंसर देना, चल रहा है पूरा। First question, second, third, fourth. भाई पहले क्वेश्चन, पहला इवेंट जो है उसको करने के कितने तरीके हैं? भाई दो तरीके हैं। पहले क्वेश्चन को आप दो तरीके से आंसर कर सकते हो, दो पॉसिबिलिटीज हैं। दूसरे क्वेश्चन को करने के कितने तरीके हैं? दो ही हैं। तीसरे को भी दो हैं, इसको भी दो हैं, इसको भी दो हैं, इसको भी दो हैं। और ये 6 के 6 क्वेश्चन आपने एक साथ अटेम्प्ट करने हैं। तो जब एक साथ काम किया जाता है इसका मतलब ये प्रोडक्ट प्रिंसिपल का है, तो 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 2 2 2 ये बनेगा 2 की पावर 6, और 2 की पावर 6 होता है 64। जगह की कमी है, आप लोग थोड़ा नीचे लिख लेना। अच्छा मक्खी है। नंबर ऑफ वेज कितने हो गया भाई? 64। आप 64 तरीके से इस पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हो। अब अगेन ट्री डायग्राम बनाओ, या मैं थोड़ा आप लोगों को बता देता हूं। इसका मतलब ये कि पहला क्वेश्चन जो है, फॉर एग्जांपल पहले क्वेश्चन में आपने ऑप्शन ए लगा दिया, दूसरे क्वेश्चन में आप ए लगा सकते हो या आप बी लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने दूसरे क्वेश्चन में ए लगा दिया, अब तीसरे क्वेश्चन में अगेन या तो ए ऑप्शन या बी। अच्छा वैसे टी एफ लिख दूं ज्यादा बेहतर, ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन है ना। तो फॉर एग्जाम्पल पहले में आपने ट्रू लगाया, दूसरे में ट्रू भी लगा सकते हो, फॉल्स भी लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल पहले में ट्रू, दूसरे में ट्रू, तीसरे में आप अगेन ट्रू लगा सकते हो या फॉल्स, फिर ट्रू या फॉल्स, फिर ट्रू या फॉल्स। कितने हो गए? 1 2 3 4 5, फिर ट्रू या फॉल्स। ये पॉसिबिलिटी है। तो एक पॉसिबिलिटी क्या है? True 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 और ट्रू, कि आप 6 के 6 को ट्रू लगा दो, ये एक पॉसिबिलिटी है। दूसरी possibility true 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 और फॉल्स।
अलग पॉसिबिलिटी। आखिरी में बस आपने चेंजिंग कर लिया, आखिरी क्वेश्चन को आपने एफ लिख दिया फॉल्स, फिर ट्रू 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 ट्रू, और अब आपने फॉल्स चूज कर लिया क्योंकि पहले आपने ट्रू के बाद इस ट्रू को चूज किया था और इसके दोनों ऑप्शन इस्तेमाल कर लिए थे ना। अब चौथे क्वेश्चन को आप ट्रू करो और पांचवें को फॉल्स कर दो, और पांचवें को फॉल्स करने के बाद अगेन छठे के लिए दो ऑप्शन है, ट्रू कर दो या फॉल्स कर दो। तो true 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 false true, फिर दूसरा ऑप्शन होगा फॉल्स फॉल्स, मतलब चौथे को भी फॉल्स कर दो पांचवें को भी फॉल्स कर दो। तो ये देखो कितनी पॉसिबिलिटी बन रही है। फिर यही काम आपने इसके साथ करना है, करते करते बस मैंने शुरू में ट्रू लिखा है, फिर जब मैं फॉल्स के बनाऊंगा तो इसी तरीके से दोबारा बनना कि पहले क्वेश्चन में फॉर एग्जांपल अगर आपने फॉल्स कर दिया तो अगेन ये पूरी चीजें जो है वो इसके साथ ही बनेंगी। इनको ट्री डायग्राम कहते हैं इसलिए कि ब्रांचेस बन रही होती हैं पूरी, ये दरख्त टाइप का पूरा बन रहा होता है, ब्रांचेस इसकी हैं पूरी। तो कहने का मतलब ये इसमें से पेपर में जो आपके पास जो आंसर की होती है ना वो एक सॉल्यूशन है। फॉर एग्जाम्पल ये जो 6 MCQs हैं इनका राइट ऑप्शन क्या है, true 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 false और ट्रू। अब ये देखो एक ऑप्शन है 64 में से, तो अगर आप रैंडम आपको 6 के 6 क्वेश्चन नहीं आते और आप तुक्का लगाते हो तो उसका मतलब प्रोबेबिलिटी पता है आपकी कितनी है, प्रोबेबिलिटी इतनी है 1/64। टोटल 64 है, और जो आप एक एक ही लगाओगे ना भाई, पहले को ट्रू कर दिया, दूसरे को ट्रू, तीसरे को ट्रू, फॉर एग्जाम्पल चौथे को फॉल्स, पांचवे को ट्रू, छठे को फॉल्स, ये एक काम किया आपने, एक वे आपने किया पूरे। तो 1 अपॉन टोटल, टोटल कितना 64। प्रोबेबिलिटी मैं आप लोगों को बताऊंगा 7.5 में, लेकिन अभी से मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि 1/64 प्रोबेबिलिटी है। इसको जरा पॉइंट में निकालना कितनी कम प्रोबेबिलिटी आ रही है, क्योंकि मैं निकाल देता हूँ ना, मेरे पास कैलकुलेटर नहीं है यहाँ पे, और दोनों मोबाइल मेरे बिजी हैं। बहरहाल इसको कैलकुलेट कर लेना, और इसको अगर चाहो तो परसेंटेज में अगर कन्वर्ट करना है तो 100 से मल्टीप्लाई कर लेना। तो फॉर एग्जाम्पल जहां तक मुझे लग रहा है आंसर 1.3 समथिंग कुछ आ रहा होगा परसेंट के अंदर, मतलब 1.3% चांसेस हैं कि जो आप तुक्का लगाओ वो ठीक हो जाएगा। तो सोचो कितने कम चांसेस हैं। और ये तो ट्रू फॉल्स के हैं, मैं आप लोग के एग्जाम की बात करता हूं। आप लोग के एग्जाम में I guess 40 इस दफा आएंगे ना, 40 MCQs आएंगे। 40 को अटेम्प्ट करने के लिए कितने ऑप्शन है भाई? 4 ऑप्शन है। यहां पे 2 ऑप्शन थे, क्वेश्चंस भी कम थे। अब जरा देखना प्रोबेबिलिटी कितनी कम आएगी आपको तुक्का लगाने की। तो फॉर एग्जाम्पल कितने ऑप्शन है? 4 ऑप्शन है। नंबर ऑफ वेज कितने होंगे? वही बात, पहले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के कितने तरीके? 4, दूसरे को अटेम्प्ट करने के 4, तीसरे को 4, करते करते 40वें क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के कितने हैं? 4। तो ये बन जाएगा 4 की पावर 40 नंबर ऑफ वेज। बहुत बड़ा नंबर है ये। और ये जो भी नंबर आएगा उसको डिनोमिनेटर बनाना और न्यूमरेटर में 1 लिखना। मतलब अगर आपको पेपर में कुछ भी नहीं आता और आप 40 के 40 तुक्के मार के कर रहे हो तो वो एक वे बनेगा तुक्का मारने का। टोटल जो आएगा ना इसका आंसर ये डिवाइड करना, तो ये प्रोबेबिलिटी बनेगी अगर आप 40 में से आप सबके तुक्के लगाओ तो इतनी प्रोबेबिलिटी बनेगी कि वो सब आपके ऑप्शन ठीक है, बहुत ही कम पॉसिबिलिटीज है। तो ज्यादातर चांसेस आपको पता है कि 40 में जब आप तुक्के लगाते हो तो आपके कितने गलत निकलेंगे, क्योंकि प्रोबेबिलिटी की वैल्यू आपको बता रही कि कितने कम चांसेस हैं आपके सब एमसीक्यूज ठीक होने के। तो अब ये है भाई कॉम्बिनेशन, अगर आप इसको रियल में अप्लाई करोगे तो आपको मजा आएगा, खाली क्वेश्चंस करोगे तो बस वैल्यूज ही समझ आएंगी, समझ नहीं आ रहा वो क्या है। इसके बाद लिखा हुआ है इन how many ways, मैं ये चैप्टर नंबर 7 में हर क्वेश्चन कर पाऊंगा क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत चेंजिंग होती है, बच्चे फंस जाते हैं, हर क्वेश्चन इंशाल्लाह कवर होगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 में है in how many ways different ways may two fair dice comes up. सबसे पहली बात, नंबर ऑफ डाइस कितनी है यहाँ पे, 2 है। अच्छा, फिर number of faces on our die, die के ऊपर कितने फेस होते हैं, 6 होते हैं। अब इसका मतलब क्या है, अगेन यार इसको रियल में समझो भाई, क्यों आप फालतू में उसको समझ रहे हो। अच्छा, जो डाई होती है ना, वो जो आप लूडो खेलते हो ना, लूडो में जो वो छक्का जिसको आप कहते हो उसको आप डाई कहते हो। अगर एक हो तो डाई कहते हैं, दो है तो आप उसको डाइस कह रहे होते हो। तो यहां पे आपसे बोला गया है कि अगर आप लूडो खेल रहे हो और आपके पास दो छक्के हैं, आप दोनों छक्के को फेंकते हो, तो कितनी पॉसिबिलिटीज बन सकती हैं। अगर आप एक छक्का फेंकोगे, छक्का अच्छा वर्ड नहीं है, डाई हम कर लेते हैं, अगर एक डाई को आप फेंकोगे तो आपके पास टोटल 6 आंसर आ सकते हैं, या तो 1 आ जाए, या क्योंकि क्यूब है ना, क्यूब की 6 साइड होती हैं, तो या तो 1 आ सकता है या 2 आ सकता है, 3 4 5 6 कुछ भी आ सकता है, ठीक है। फिर दूसरी डाई में भी यही है। तो नंबर ऑफ वेज किस तरह निकालोगे, जब आप कंसीडर कर लो कि ये पहली डाइस है, फर्स्ट डाई, डाई जो है वो सिंगुलर होता है, डाइस प्लूरल होता है, ठीक है, और ये दूसरी है तो सेकंड डाई कर लेते हैं, ठीक है। पहली डाई को जब आप फेंकोगे तो कितने आंसर आ सकते हैं भाई, कोई भी 6 आंसर आ सकते हैं। और अगर आप दूसरी डाई को फेंकोगे तब कितने आंसर आ सकते हैं, कोई भी 6 आ सकते हैं भाई, इसमें कौन सा बड़ा मसला है, पहले में भी 6 आ सकते हैं और दूसरे में भी 6 आ सकते हैं। अब ये दोनों काम एक साथ परफॉर्म करने हैं आपने, जब एक साथ परफॉर्म करने होते हैं तो आप क्या करते हो, मल्टीप्लाई करते हो, मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा 6 मल्टीप्लाई 6 36, इसका मतलब 36 ऑप्शंस आपके पास आ सकते हैं। मैं जरा इसका ट्री डायग्राम बना देता हूं किस तरीके से। फॉर एग्जांपल पहले डाई जो है उसमें 1 आया है, दूसरी डाई पे क्या ऑप्शन है, दूसरी डाई पे 1 आ जाए, या दूसरी डाई पे 2 आ जाए, या दूसरी पे 3 आ जाए, या 4 आ जाए, या 5 आ जाए। नहीं 1 नहीं आ सकता, हाँ आ सकता है ना, 1 क्यों नहीं आ सकता, या 6 आ जाए। भाई पहली डाई पे 1 आ गया, दूसरी डाई पे भाई कोई भी 6 ऑप्शन आ सकते हैं। आज इमेजिन करो ना, दो छक्के फेंके, पहली पे 1 आएगा, दूसरे पे 1 आ सकता है, पहली पे 1 आया दूसरे पे 2 भी आ सकता है, पहली पे 1 आया दूसरी पे 5 भी आ सकता है। ये 6 पॉसिबिलिटीज बन गई। इसी तरह आपने दो डाई फेंकी और पहली पे 2 आ गया, अगेन दूसरी पे क्या आ सकता है, दूसरी पे 1 भी आ सकता है, 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है, 4 भी आ सकता है, 5 भी और 6 भी आ सकता है। 6 ऑप्शन ये हो गए। फिर 3 के साथ 6 ऑप्शन, फिर 4 के साथ 6 ऑप्शन, 5 के साथ 6 ऑप्शन, 6 के साथ 6 ऑप्शन। तो टोटल जब आप ऐड करोगे तो कितने ऑप्शन हो जाएंगे, 36 ऑप्शन हो जाएंगे यहाँ पे। तो 36 तरीके से आपके पास रिजल्ट आ सकता है। यह क्वेश्चन नंबर 12 भी डिजिट से रिलेटेड है, मैंने बताया था एक साथ ही करेंगे इसको। क्वेश्चन नंबर 13 भी डिजिट से रिलेटेड है। 14 जो है ना बच्चों, ये कॉम्बिनेशन का सवाल है। ये 7.1 मैंने दे दिया, लेकिन सवाल कॉम्बिनेशन का है, ये 7.3 का है, तो 7.3 में आप लोगों को मैं करवा दूंगा। 15 पे आ जाओ। 15 थोड़ा फेवरेट क्वेश्चन है बोर्ड के लिए, और अच्छा क्वेश्चन भी है, बड़ा क्वेश्चन भी है, कॉन्सेप्चुअल भी है, समझ लेते हैं इसको। 7 papers are to be set at an examination, मतलब फॉर एग्जांपल 7 पेपर है, टाइम टेबल आपने बनाना है ना कि मंडे को ये पेपर है, मंडे को, ट्यूसडे को ये है, पूरा बनाना है आपने। लिखा है 2 of which are on algebra and calculus, के 7 सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट अलजेब्रा का है, एक सब्जेक्ट कैलकुलस का है, बाकी 5 कुछ भी होंगे उन्होंने बताया नहीं है। इन how many ways, ये calculus by the way math का क्वेश्चन है, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है वो सेकंड ईयर में कैलकुलस पढ़ेंगे, 4 चैप्टर है कैलकुलस के सेकंड ईयर के अंदर। In how many ways can the paper be set so that these 2 papers are not consecutive. वो ये कह रहे हैं कि आपने डेट शीट बनानी है। अभी सब सवाल प्रैक्टिकल सवाल है, ये वो चीजें हैं जो मैथ आप अप्लाई कर सकते हो, और अनफॉर्चुनेटली मैथ का वो वाला पोर्शन जो रियल वर्ल्ड में आपको ज्यादा नजर आएगा वो आपको छुड़वा दिया जाता है। तो इसलिए सारी चीजों को समझो रियल लाइफ में कि आपने टाइम टेबल बनाना है। भाई टाइम टेबल आपने इस तरीके से बनाना है कि ये जो 2 पेपर है ये कंसेक्यूटिव नहीं होने चाहिए कि मंडे को ये पेपर है और अगले दिन फिर ये पेपर हो जाए। जो भी आप डेट शीट बना रहे हो, अगर एक दिन का गैप दे रहे हो सबके अंदर या 2 दिन का गैप दे रहे हो, जो भी आपने बनाया है, बस एक के बाद दूसरा नहीं होना चाहिए कि अगर अलजबरा हुआ है तो उसके फौरन बाद कैलकुलस नहीं होना चाहिए, अगर कैलकुलस हुआ तो उसके फौरन बाद अलजबरा नहीं होना चाहिए, एक साथ नहीं हो सकते, ठीक है। इस तरीके से आपने बताना है कितने तरीके हैं कि आप इस मेथड में पूरा टाइम टेबल आप बना सकते हो। अब जरा सवाल को समझते हैं। सबसे पहली बात, number of subjects, total subject कितने हैं यहाँ पे, 7 है। बस इतना डाटा काफी है, बाकी अब हम खुद अपनी अंग्रेजी लिखते हैं। सबसे यहां पे देखो पहले 2 चीजें निकालनी पड़ेंगी फिर तीसरी आएगी, आंसर आपका तब आएगा। मैं मेथड पूरा बता दूंगा कि number of ways to set 7 papers. अभी कोई रिस्ट्रिक्शन की बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि 7 पेपर को आपने अरेंज करना है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कोई 2 पेपर एक साथ नहीं आता, कुछ भी नहीं है, बस सिंपल 7 को आपने अरेंज करना है। तो बच्चों ये बात मैंने आप लोगों को बहुत पहले भी बताई थी कि जब आपके पास कोई ऑब्जेक्ट्स लिखी हो और आपने उनको अरेंज करना है तो जितनी वो ऑब्जेक्ट है ना उतना फैक्टोरियल ले लो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास 3 ऑब्जेक्ट हैं ए बी सी और आपको बोला जाए कि अरेंज करो, तो एक अरेंजमेंट ये है, दूसरी होगी ए सी बी, तीसरी होगी बी सी ए, चौथी होगी बी ए सी, फिर सी ए बी, C B A। तो कंसीडर कर लो ये एग्जाम है। फॉर एग्जाम्पल पहले पेपर ए होगा, फिर पेपर बी होगा, फिर पेपर सी होगा। दूसरी जो है दूसरा टाइम टेबल, उसके मुताबिक पहले पेपर ए होगा, फिर पेपर सी होगा, फिर बी होगा। आप ये समझ लो कि आपके मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री के पेपर है, मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री, इसी तरह for example chemistry maths physics, इस तरह आप कुछ भी कर लो, एम पी सी करके आप अरेंज करो, 6 तरीके से आप अरेंज कर सकते हो। क्यों? क्योंकि 3 सब्जेक्ट है, 3 फैक्टोरियल क्या होता है, 6 होता है। इसी तरह यहाँ पे टोटल 7 पेपर है। 7 पेपर को अरेंज करने के कितने तरीके होंगे? 7 फैक्टोरियल। जैसे 3 को अरेंज करने के 3 फैक्टोरियल, तो 7 को अरेंज करने के 7 फैक्टोरियल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 7 फैक्टोरियल। और 7 फैक्टोरियल बच्चों क्या होता है? 5040। तो 7 पेपर को टोटल आपने निकाला, टोटल अरेंज करने के कितने तरीके वो आपने निकाल लिए, वो कितने हैं? 5040 है। लेकिन ये आपका आंसर नहीं है, सवाल तो आपको कुछ और बोला गया, लेकिन मैंने बताया था ये जो सवाल होते हैं ना जिसमें आपको बोला जाता है कि दो चीजें एक साथ ना हो, दो बंदे एक साथ ना बैठे हैं या दो सब्जेक्ट एक साथ ना हो, इन सब का सवाल का मेथड एक ही होता है कि सबसे पहले आप टोटल निकालते हो, फिर दूसरा काम आप क्या करते हो, दूसरा आप काम करते हो कि अगर वो दो सब्जेक्ट एक साथ आए, क्योंकि ना आना डायरेक्ट निकालना मुश्किल हो जाता है कि फॉर एग्जाम्पल डायरेक्ट जो सवाल बोला था ना उसको मैं डायरेक्ट निकालना मेरे लिए मुश्किल है, मैं नहीं निकाल सकता। मैं क्या करूंगा, पहले मैं निकालूंगा टोटल, फिर मैं निकालूंगा कि कितने तरीके से वो एक साथ आ सकते हैं। और ये मैं क्यों निकाल रहा हूं थोड़ी देर बाद आपको बात समझ आ जाएगी। तो अभी बस कंसीडर करो कि आप नंबर ऑफ वेज निकालो कि जिसमें अलजेब्रा और कैलकुलस हमेशा एक साथ आए, हमेशा एक साथ आए, ठीक है। अब ये किस तरह आप निकालोगे, अंग्रेजी में लिखेंगे number of ways in which algebra and calculus are together, एक साथ हो, चाहे इसको अच्छा वर्ड है कंसेक्यूटिव। ये जो आपने निकालना था ना उसका बिल्कुल अपोजिट आप निकाल रहे हो। आपको निकालना था कि कितने तरीके से एक साथ ना हो, आप निकाल रहे हो एक साथ हो। क्यों निकालो, थोड़ी देर बाद समझ आ जाएगी। यार इस असूल को याद रखो, ये आपको अभी आगे भी इस टाइप के सवाल आएंगे, ये मैं एक दफा बता रहा हूं ताकि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। जब आपके पास टोटल 7 चीजें हो ना, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको क्रॉस से रिप्रेजेंट करता हूं, ये आपके पास कंसीडर कर लो कि 7 चीजें हैं। अगर आपने किसी भी दो चीजों को एक साथ करना है कि वो हमेशा एक साथ रहे, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके 7 दोस्तों का ग्रुप है जिसमें से 2 बेस्ट फ्रेंड हैं, या फॉर एग्जाम्पल 2 की शादी हुई है, तो जो कपल है वो बेचारा एक साथ बैठेगा, क्यों अलग कर रहे हो आप उनको, तो वो दोनों हमेशा एक साथ बैठेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल ये वो दो लोग हैं जो हमेशा एक साथ होंगे, ये कभी अलग नहीं हो सकते भाई, ये अपनी पोजीशन चेंज कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये तीसरे नंबर पे है ना, पहले वाली अरेंजमेंट के मुताबिक, इसको बाद में भेज दो या इसको इधर भेज दो या इस वाले को इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, ये आपस में हो सकते हैं। लेकिन ये जो दो किस्म के लोग हैं, या अगर आप इसको डिफरेंस करना है तो इस तरह समझ लो ताकि डिफरेंस ज्यादा समझ आएगा।
ठीक है, ये जो दो हैं इन्होंने हमेशा साथ रहना है, बेशक जी इधर आ जाए, डी उधर चला जाए, ई इसके बाद चला जाए, एफ पीछे आ जाए, या ये अगर कहीं जाएंगे तो एक साथ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आप ये काम करना चाह रहे हो सी डी ई एफ और आप दरमियान में ए बी डाल दो और फिर जी, दोनों एक साथ हैं। अगर आप कहीं और भी लेके जाना चाह रहे हो दोनों को एक साथ लेके जाओ, कपल है ना भाई, एक साथ ही जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लिखो G C A B D E F, again आपने हमेशा इन दोनों को एक साथ रखा है, आपने इन दोनों को हमेशा एक साथ रखना है, कोई भी आप अरेंजमेंट कर लो इनको आपने हमेशा साथ रखना है। तो यहां भी तो ये काम करना है ना कि दो सब्जेक्ट को एक साथ करना है, बस एक साथ करने का जो मेथड है वो आप देख लो कि आप किस तरीके से निकालते हो। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास टोटल 7 चीजें हैं और उनमें से दो को आपने एक साथ करना है, तो अब आप क्या करो, आप ये जो दो आपने एक साथ किए हैं ना, इनको अब आप एक कंसीडर करो। ये जो दो है ना, क्योंकि भाई आप कंसीडर करो ये एज अ वन लेटर है, क्योंकि हमेशा एक साथ जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं एक साथ जा रहे हैं, तो उसको आप एक कंसीडर कर लो। ठीक है, तो इसको मैंने एक कंसीडर कर लिया। तो कंसीडर कर लो ये एक लेटर है जिसको मैं अजीब सा सिंबल दे देता हूं। फॉर एग्जाम्पल इसको हम कहते हैं एप्सिलॉन। फॉर एग्जाम्पल इन दोनों को ना दो कंसीडर नहीं करना, आपने एक कंसीडर करना है, क्योंकि कहीं भी जब ये जा रहे हैं तो एक साथ ही है ना, तो एक ही कंसीडर कर लो। दो जिस्म एक जान तो बना सकते हो आप। तो एक ये बन गया और रिमेनिंग कितने बचे हैं, रिमेनिंग 5 बचे हैं। तो आपने क्या करना है, जो दो एक साथ है उनका ग्रुप बना दिया, उस ग्रुप को आप एक कंसीडर करोगे, बाकी कितने बचे, 6 बचे। तो इसका मतलब 1 + 5, अब आपने 6 लोगों को अरेंज करना है, क्योंकि एक ये दो तो हमेशा एक साथ होंगे, तो इनको आपने ग्रुप बना दिया, पीछे 5 बचे, ये 5 और इसको आपने एक कंसीडर किया, आप 6 हो गए। आपने 6 को अरेंज करना है। 6 को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, 6 फैक्टोरियल, ये काम करोगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर 3 आ जाए कि 3 बंदे हमेशा एक साथ होंगे या 3 पेपर हमेशा एक साथ होंगे, कॉन्सेप्ट रिमेन सेम। अगर 7 लोग हैं, 3 को आपने एक साथ करना है, तो ये 3 कंसीडर होंगे 1 और बाकी 4 हैं 1 + 4, अब टोटल कितने होंगे 5, क्योंकि 3 हमेशा एक साथ आएंगे तो आप उसको एक कंसीडर करोगे, ठीक है। तो यहां पे 5 फैक्टोरियल, यहां पे आपने क्या किया 6 फैक्टोरियल। लेकिन रुको जरा, सब्र करो, यहां पे थे 2 लेटर, ये आपस में भी तो अरेंज हो सकते हैं ना, आना तो इन्होंने एक साथ है। फॉर एग्जाम्पल मैथ और फिजिक्स का पेपर एक साथ आएगा, लेकिन दो पॉसिबिलिटी के साथ एक साथ आएगा कि पहले मैथ हो जाए फिर फिजिक्स का पेपर हो, या दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि पहले फिजिक्स हो जाए फिर मैथ हो जाए। तो ये आपस में भी दो तरीके से अरेंज हो सकते हैं ना। इसका मतलब दो तरीके से अरेंज करने की कितनी पॉसिबिलिटी होती है, 2 होती है। बेहतर आप 2 फैक्टोरियल लिख दो ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो, क्योंकि जब यहां पे आप इस वाले एग्जाम्पल को सॉल्व करोगे ना जिसमें 3 एक साथ हैं, तो आप क्या करोगे 5 फैक्टोरियल मल्टीप्लाई, यहां पे 3 है तो आप 3 फैक्टोरियल लिखोगे, आप फैक्टोरियल लगाते हैं, क्योंकि 3 को अरेंज करने के कितने तरीके होते हैं, 3 फैक्टोरियल तरीके होते हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले मैं ये आंसर आ गया तो मैं आपको रिवाइज कर देता हूं। जितने आपने ग्रुप बनाने उनका ग्रुप बनाओ, एक मानो उनको, बाकी जो पीछे बचेंगे उसको ऐड कर दो उसके अंदर। तो जो टोटल है उनको अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, 6 फैक्टोरियल। आप मल्टीप्लाई करोगे जो ग्रुप है, ग्रुप के अंदर कितने लोग हैं, ग्रुप के अंदर 2 लोग हैं तो 2 फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई करो, ग्रुप के अंदर 3 है 3 फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई करो। मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भाई ये एक साथ है ना, ऐसा तो नहीं है कि या तो ये है या ये है, नहीं, ये पूरा एक साथ है साथ के साथ। तो जब एक साथ का ऑप्शन होता है तो आप क्या करते हो, मल्टीप्लाई कर रहे होते हो। सही है। तो अब बिल्कुल इस एग्जाम्पल को ऊपर ले आते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, 6 फैक्टोरियल मल्टीप्लाई 2 फैक्टोरियल। क्या आपने अलजेब्रा और कैलकुलस को हमेशा साथ रखना है, तो टोटल 7 सब्जेक्ट थे, अलजेब्रा कैलकुलस एक साथ हो गए, बाकी 5 अलग हैं, तो वो 5 और इनको आप एक शामिल करो 6 हो गए। 6 फैक्टोरियल और इन दोनों को आपस में अरेंज करने के कितने तरीके हैं, 2 फैक्टोरियल। तो 6 फैक्टोरियल होता है बच्चों 720 और 2 फैक्टोरियल होता है 2, मल्टीप्लाई करो ये हो जाएगा 1440। इसका मतलब 1440 तरीके ऐसे हैं कि जिसमें ये दोनों पेपर जो है ये एक साथ होंगे। अब आपका आंसर आने वाला है। आंसर क्या निकालना था, number of ways in which algebra and calculus, क्या वर्ड लिखा हुआ था हमने, अच्छा वर्ड क्या यूज किया हुआ था, are not in consecutive. तो लिख देते हैं number of ways in which algebra and calculus are not in consecutive, not consecutive लिख देते हैं। इसका आंसर पता है क्या होगा, मैं आंसर लिख देता हूं फिर समझाता हूं। आंसर इसका होगा 5040 माइनस 1440, तो ये होगा ऑलमोस्ट 3600। अब जरा इसको समझ लो कि क्या मैंने किया, माइनस क्यों किया। 7 पेपर को टोटल अगर आपने अरेंज करना है 5040 तरीके थे। अगर आप ऑब्जर्व करो इन 5040 तरीकों में कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज होंगी जिसमें अलजेब्रा कैलकुलस एक साथ होंगे, कुछ ऐसी पॉसिबिलिटी होंगी जिसमें अलजेब्रा कैलकुलस एक साथ नहीं होंगे। भाई डिफरेंट 5040 में तो हर चीज आपने डिस्कस कर ली ना, तो कुछ ऐसी होंगी जिसमें साथ होंगे, कुछ ऐसे होंगे जिसमें नहीं साथ होंगे, सब पॉसिबिलिटीज आ गई इसके अंदर। जिस अलजेब्रा और कैलकुलस ये एक साथ होंगे वो आपने अलग से निकाल लिए। 1440 टाइम टेबल ऐसे हैं जिसमें अलजेब्रा कैलकुलस एक साथ है। टोटल कितने हैं, 5040। तो अगर आप 5040 में वो नंबर ऑफ वेज माइनस कर दो कि जिसमें अलजेब्रा कैलकुलस एक साथ है, तो रिजल्ट में आपके पास वो आएगा जिसमें ये एक साथ नहीं है।
दोबारा बताता हूं, ये टोटल पॉसिबिलिटीज हैं। एक साथ आने की पॉसिबिलिटी ये है। एक साथ आने की पॉसिबिलिटी का मतलब क्या है कि बस 14 40 तरीके से ये एक साथ आ सकते हैं, तो बाकी तरीकों में क्या होंगे, अलग होंगे। सही है। तो आपने क्या किया, टोटल में से एक साथ वाले को माइनस कर दिया। अब जो पॉसिबिलिटी बनी है इसका मतलब यह है कि इन पॉसिबिलिटीज में ये एक साथ नहीं होंगे। और ये तरीका होता है परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, counting principles में कि जब दो चीजें एक साथ नहीं हो तो आप ये मेथड निकालते हो। सबसे पहले टोटल, फिर निकालते हो एक साथ होने की, टोटल में से एक साथ की माइनस करते हो तो आपके पास वो आ जाती है कि जिसमें वो एक साथ नहीं होंगे।